तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो स्वागत है आपका फिफ्थ एपिसोड में। तो आज मैं फिर करूंगा fluffy paradise episode number fifth को। तो वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही नीचे comment कीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, क्योंकि आपका एक comment मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ आप मेरे लिए 40 comment कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। वीडियो के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि सुबह हो चुकी है और यहाँ पे नीमी के जो डैड हैं वो जो है जाने के लिए तैयार हो रहे हैं जंगल में। यहीं पे जो निमी है वो भी जो है तैयार है यहाँ पे जो है जंगल में जाने के लिए। फिर हम देखते हैं कि ये सभी यहाँ पे जो है जंगल में जाने के लिए तैयार हो जाते हैं और ये लोग जंगल की तरफ बढ़ने लग जाते हैं। यहीं पे एक ओल्ड मैन बोलता है कि जो मॉन्स्टर वाली जगह है वो जो है आने वाली है। तभी निमी के डैड बोलते हैं ठीक है, उससे पहले हम लोग लंच कर लेते हैं। यहीं पे हम देखते हैं इनको एक अजीब सी आवाज आ रही होती है और ये जो आवाज होती है ये पेड़ की तरफ से आ रही होती है। यहीं पे सोल्जर आते हैं और जो पूरा पेड़ होता है उसे जो है काट देते हैं। पेड़ को काटने के बाद इनको जो है एक मॉन्स्टर दिखाई पड़ता है। यहाँ निमी जो होती है इस मॉन्स्टर को देखती है और कहती है कि ये मुझे रैबिट तो नहीं लग रहा। जिसके बाद हम देखते हैं कि निमी सोच रही होती है कि ये मॉन्स्टर हिल नहीं रहा, इसका मतलब कुछ गड़बड़ है। तभी हम देखते हैं निमी जैसे ही हाथ लगाने वाली होती है मॉन्स्टर को, यहाँ पे मॉन्स्टर जो होता है भाग जाता है। निमी ये देख के काफी शौक में आ जाती है और ये कहती है कि आखिरकार ये जो है मुझे देख के क्यों भाग गया है। जिसके बाद यहाँ पे सोल्जर बोलते हैं कोई बात नहीं, चलिए हम लोग अभी चलते हैं। यहीं पे हम देखते हैं निमी देखती है कि यहाँ पे जो है बहुत सारा खून पड़ा हुआ है। अब जो निमी होती है वो समझ जाती है कि यहाँ पे मॉन्स्टर को जो है चोट लगी हुई है। जिसके बाद ये जो होती है डायरेक्ट उस मॉन्स्टर की तरफ भागना शुरू कर देती है और यहाँ पे ये बोलती है कि मैं उसे इस तरह से नहीं छोड़ सकती। यहीं पे जो सोल्जर होते हैं और जो बाकी बंदे होते हैं वो निमी के पीछे पीछे आ रहे होते हैं। यही निमी बोलती है कि उस मॉन्स्टर को चोट लगी है, मैं उसे नहीं छोड़ सकती। तभी हम देखते हैं निमी जो होती है वहाँ पे पहुंच जाती है मॉन्स्टर के पास। अब निमी धीरे धीरे जो मॉन्स्टर होता है उसे जो है टच करने के लिए आगे बढ़ती है। तभी जो मॉन्स्टर होता है वो सीधा निमी के ऊपर कूद जाता है और ये बोलती है निमी कि अब मैं समझ गई कि पहले ये क्यों भाग गया था, क्योंकि वहाँ पे कैनाइट्स है जिसे डर के ये जो है भाग गया था। मुझे लगा कि मेरी जो स्किल है वो जो है अब खत्म हो चुकी है, लेकिन शुक्र है कि मेरी जो स्किल है वो जो है अभी तक ठीक है। तभी हम देखते हैं निमी जो होती है यहाँ पे काफी खुश होती है और ये बोलती है कि चलो मैं जो हूँ तुम्हें ठीक कर देती हूँ। तभी इसको एकदम से आवाज सी आती है और साथ ही जब निमी पीछे मुड़ के देखती है तो ये देखती है कि फादर और जो बाकी बंदे हैं वो यहाँ पे नहीं है। तभी हम देखते हैं निमी के ऊपर कोई जाल डाल देता है, जिसके बाद एक सोल्जर यहाँ पे जो है आ जाता है और ये देखता है कि निमी की टोपी यहाँ पे जो है पेड़ के पास पड़ी हुई है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं निमी जो होती है अपनी आंखें खोलती है और ये देखती है कि बहुत सारे जो मॉन्स्टर होते हैं वो जो होते हैं इसके सामने खड़े होते हैं। या निमी काफी डर जाती है। तभी यहाँ पे एक गोबलिंग जो होता है निमी के आगे आ जाता है। यहाँ पे ये जो होता है रैबिट को पकड़ने के लिए जा रहा होता है। निमी बोलती है कि तुम इसे मत खाओ, समझे ना।
अब निमी क्या बोल रही होती है यहाँ पे किसी को समझ नहीं आ रहा होता है। तभी निमी बोलती है कि आखिरकार इनके चेहरे इतने उतरे हुए क्यों हैं। फिर निमी जो होती है यहाँ बोलती है कि तुम लोगों ने मुझे जो है किडनैप क्यों किया है, लेकिन इन लोगों को कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता, ये जो है यहाँ पे कुछ भी नहीं बोल रहे होते। निमी इन मोस्टरों का चेहरा देख के बोलती है ये लोग काफी क्यूट लग रहे हैं, लेकिन एकदम से ये बोलती है लेकिन है तो ये मोस्टर ही ना। जिसके बाद हम देखते हैं मोस्टर निमी को जो है ले जा रहे होते हैं। यहीं पे जो निमी के फादर होते हैं वो भी जो होते हैं इसी तरफ आ रहे होते हैं। यहाँ पे इन लोगों को जो गोबलिंग है उसके जो है पैरों के निशान मिल जाते हैं। ये लोग समझ जाते हैं गोबलिंग जो है यहाँ पे निमी को उठा के ले गया है। यहीं पे हम देखते हैं गोबलिंग जो होते हैं यहाँ पे निमी को एक जगह पे ले आते हैं जहाँ पे पहले से ही दो बच्चे होते हैं। यहाँ पे निमी बोलती है क्या तुम लोगों को यहाँ पे जो है इन्होंने किडनैप किया हुआ है। तो यहीं पे जो लड़की होती है ये बोलती है कि ये तो जाहिर सी बात है, तभी तो हम लोग यहाँ पे हैं। निमी कहती कि वैसे ये सही कह रही है। फिर यहीं पे जो निमी होती है ये बोलती है कि मेरा नाम निमी है, तुम लोगों से मिलके मुझे काफी खुशी हुई। जिसके बाद यहाँ पे जो लड़का होता है ये बोलता है कि मेरा नाम पीन है और यहाँ पे ये मेरी छोटी बहन है न्यू। फिर निमी बोलती है कि वैसे यहाँ पे कुछ और बंदे भी है क्या। तो यहाँ पे जो लड़का होता है ये बोलता है कि हाँ यहाँ पे जो है कुछ बड़े बंदे हैं, लेकिन हमने सुना है कि उनको कहीं और ले जाने वाले हैं। हमने जो है उनसे पहले जो है थोड़ी बहुत बातचीत की थी, लेकिन अब हमारी जो है कोई बातचीत नहीं होती उनसे। यहीं पे जो निमी होती है वो सोल ड्रैगन से बात करने की कोशिश कर रही होती है और ये ड्रैगन को बोलती है क्या मैं यहाँ पे जो मैजिक है उसे जो है यूज कर सकती हूँ, मुझे जो है फायर मैजिक का यूज करना है। तो यहाँ सोल ड्रैगन बोलता है कि आखिरकार तुम हो कहाँ पे। तो निमी बोलती है कि मुझे गोबलिंग्स ने जो है यहाँ पे किडनैप कर लिया है और मैं अभी उनकी जो हूँ गुफा में हूँ और मैं अकेले नहीं हूँ, यहाँ पे जो है कुछ और बंदे हैं, मुझे जो है उनको भी निकालना है और मुझे इन गोबलिंग को यहाँ पे जो है सबक सिखाना है। तभी यहाँ पे जो ड्रैगन होता है ये बोलता है कि तुम जो यहाँ पे मेरे मैजिक का इस्तेमाल नहीं कर सकती हो। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पे जो ये दोनों बच्चे होते हैं ये निमी को देख के काफी ज्यादा घबरा रहे होते हैं। यहाँ निमी बोलती है कि मुझे माफ करना। फिर यहीं पे निमी कहती है कि मुझे पापा का ही इंतजार करना पड़ेगा। तभी निमी के पेट से आवाज आती है। तो यहाँ पे जो लड़की होती है ये बोलती है तुम तो सही में कमाल की लड़की हो, तुम्हें जो है अभी भूख लग रही है। तो निमी कहती है ये तो नेचुरल चीज है, आखिरकार इस पे किसका कंट्रोल है। तभी जो लड़की होती है उसके पेट से भी आवाज आने लग जाती है और साथ में लड़के के पेट से भी आवाज आने लग जाती है। यहीं पे हम देखते हैं ये तीनों इसी तरह जो होते हैं यहाँ पे हंसना शुरू कर देते हैं।
फिर
निमी बोलती है लगता है कि तुम्हें भी काफी भूख लगी है, चलो कोई बात नहीं मैं जाती हूँ और जो खाना है उसे जो है ढूंढ के लाती हूँ। निमी जो होती है फिर बाहर चली जाती है। फिर हम देखते हैं निमी जो होती है गुफा से बाहर आ जाती है, लेकिन जैसे ये बाहर आती है इसको जो है यहाँ पे एक गोबलिंग दिखाई पड़ता है। यहाँ पे गोबलिंग जो होता है निमी को देख के डर जाता है और निमी गोबलिंग को देख के डर जाती है। फिर निमी बोलती है कि मुझे माफ करना, असल में मुझे जो है भूख लगी थी इसलिए जो है मैं बाहर आ गई थी। तो यहीं पे जो गोबलिंग होता है वो निमी को एक जो होता है फल देता है। निमी जो होती है फल को खाती है, लेकिन निमी को वो जो फल होता है वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। यहीं पे जो गोबलिंग होता है वो फल को जो है छील के देता है निमी को दोबारा। फिर उसके बाद निमी जो होती है फल को खाती है दोबारा और इस बार निमी को जो फल होता है वो जो होता है काफी ज्यादा अच्छा लग रहा होता है। निमी कहती है ये तो बहुत ज्यादा ही अच्छा फल है। फिर निमी कहती है कि मैं समझ गई कि इस फल को यहाँ पे जो है छिलका उतार के खाते हैं, अगर छिलके के साथ खाएंगे तो ये जो है काफी बेकार लगेगा। फिर यहाँ पे जो निमी होती है ये बोलती है क्या मुझे कुछ और फल मिल सकते हैं। तो यहाँ पे गोबलिंग निमी को और भी ज्यादा फल दे देता है। निमी जो होती है यहाँ पे गोबलिंग को thank you बोलती है। तभी निमी सोच रही होती है कि मैं इसे कैसे छीलूंगी। तभी निमी को याद आता है कि इसके पास जो है एक चक्कू भी है। निमी जो होती है चक्कू को निकाल लेती है, जिसके बाद हम देखते हैं ये जो होती है यहाँ पे छील रही होती है फल को। अब गोबलिंग भी जो होते हैं यहाँ पे निमी को देख रहे होते हैं और यहाँ पे ये लोग भी जो है पत्थर से छीलना शुरू कर देते हैं फल को और ये भी जो होते हैं छील लेते हैं। फिर यहाँ पे निमी और जो गोबलिंग होते हैं वो जो होते हैं फ्रेंड बन जाते हैं। यहाँ निमी कहती है लगता है गॉड ने जो ये पावर दी है मुझे, ये जो है इनके ऊपर भी काम कर रही है। फिर निमी बोलती है कि मैं इन लोगों को यहाँ पे जो मरते हुए नहीं देख सकती। तभी जो निमी होती है ये बोलती है कि आखिरकार तुम लोग यहाँ पे क्यों रहते हो। यहाँ पे ये लोग इसकी भाषा को समझ ही नहीं पा रहे होते हैं। और यहीं पे एक गोबलिंग कुछ बोलने की कोशिश करता है, लेकिन निमी भी जो होती है उनकी भाषा को नहीं समझ पा रही होती है और ये बोलते हैं कि मुझे माफ करना, लेकिन मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि आखिरकार तुम क्या बोल रहे हो। यहीं पे हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ा जो गोबलिंग होता है वो जो होता है यहाँ पे आ जाता है। निमी जो होती है उस गोबलिंग को देख के तो यहाँ पे जो है काफी ज्यादा डर जाती है, लेकिन हम देखते हैं कि गोबलिंग यहाँ पे जो है इंसानों की तरह बात कर पा रहा होता है और ये सारे गोबलिंग को बोलता है कि आखिरकार ये जो लड़की है ये यहाँ पे क्या कर रही है, क्या तुमने फिर से किसी लड़की को किडनैप कर लिया? मैंने तुम्हें कितनी बार मना किया है कि यहाँ पे किसी को भी जो है इस तरह से किडनैप नहीं करना चाहिए। तभी यहाँ पे जो निमी होती है वो एकदम से हाथ को उठाती है और ये बोलती है कि मुझे आपसे जो है कुछ क्वेश्चन पूछने हैं, जिसके बाद गोबलिंग निमी को देख रहा होता है। फिर निमी जो होती है पूछती है कि मेरा पहला क्वेश्चन ये है कि क्या आप जो है इनके लीडर हैं? तो गोबलिंग बोलता है कि हाँ मैं इनका लीडर हूँ। जिसके बाद निमी बोलती है कि मेरा दूसरा क्वेश्चन ये है कि आपने बच्चों को किडनैप क्यों कर रखा है? गोबलिंग बोलते हैं कि वैसे मैंने तुम्हें जो है किडनैप नहीं कर रखा है, यहाँ पे मैं जो हूँ तुम्हारी रक्षा ही कर रहा हूँ, अगर तुम लोग यहाँ पे हो तो सेफ हो। तुम्हें पता नहीं होगा कि जो गोबलिंग है वो जो है बच्चों की देखभाल बड़े आराम से कर सकते हैं। यहीं पे जो निमी होती है ये बोलती है कि मेरा लास्ट क्वेश्चन, आखिरकार तुम जो यहाँ पे जो इंसान है उनके ऊपर जो है अटैक क्यों कर रहे हो? यहाँ पे जो गोबलिंग होते हैं ये बात सुन के तो काफी कंफ्यूज हो जाते हैं। इसके बाद यहाँ निमी बोलती है कि मुझे पता है कि तुम लोग यहाँ पे जो है काफी दूर से जो हो आए हो, क्योंकि मैंने सुना है कि इस फॉरेस्ट में गोबलिंग जो है नहीं रहते हैं, तुम लोग तो नॉर्थ में रहते हो ना, तो आखिरकार तुम जो अपना घोंसला छोड़ के इस जगह पे क्यों आ गए हो? तो जो बड़ा वाला गोबलिंग होता है ये बोलता है कि असल में हमें जो है वहां से निकाल दिया गया है इंसानों द्वारा, और सिर्फ हम नहीं है, यहाँ पे जो गोबलिंग्स है और जो कॉबलिंग्स है और जो बाकी बंदे हैं उनको भी जो है निकाला गया है और साथ में हमें जो है मारा भी जा रहा है, इसलिए हम लोग जो है उस विलेज को छोड़ के और उस फॉरेस्ट को छोड़ के यहाँ पे जो है आ गए हैं। तो यहाँ पे जो निमी होती है कहती है क्या ये सब जो है इंसानों की वजह से हो रहा है। फिर ये सोचती है कि अगर पापा को ये सब पता चला कि मैं जो इनके साथ रह रही हूँ तो वो भी जो है इनको मार ही देंगे।
लेकिन मैं इन गोबलिन को यहाँ पे जो है अकेले नहीं छोड़ सकती हूँ, मुझे इनके लिए कुछ करना पड़ेगा। जिसके बाद ये जो होती है इनसे पूछती है, क्या तुम्हें इंसानों से जो है बदला लेना है? तो यहाँ पे बड़ा वाला गोबलिन बोलता है कि नहीं, तुम हमें एक जो है सिंपल सी ज़िंदगी दे दो पहले की तरह। हम लोग जो है यहाँ पे जो मॉन्स्टर है उनसे जो है फाइटिंग करेंगे और उनके हाथों ही जो है सिर्फ़ मारे जाएँगे। हमें जो है इंसानों के हाथों नहीं मरना, हमें भी जो है इस जंगल का एक जो है पार्ट बन के रहना है बस, हमें जो है ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, हमें कोई बदला नहीं लेना है। फिर निमी सोच रही होती कि मुझे इसके बारे में तो डैड से बात करनी पड़ेगी। तभी निमी जो होती है बड़े वाला जो गोबलिंग होता है उसके कान में यहाँ पे जो होती है कुछ बोल देती है। तो यहीं पे जो बड़ा वाला गोबलिंग होता है ये बोलता है कि आपका प्लान तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ निमी बोलती है कि हमें आज ही जो है इस प्लान को यहाँ पे जो है अमल में लाना पड़ेगा। तो गोबलिंग बोलता है कि आज ही क्यों? तो यहाँ निमी बोलती है क्योंकि मेरे फादर कभी भी जो है यहाँ पे आ सकते हैं और वो बहुत ज़्यादा ही गुस्से में होंगे और वो जो है मुझे लगातार जो है ढूंढ रहे होंगे। जैसे ही मैं उनको मिलूँगी वो जो है यहाँ पे सीधा तुम्हारे ऊपर जो है हमला कर सकते हैं और मेरे लिए उनसे बात करना अभी जो है बहुत ज़्यादा ही जो है मुश्किल है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि हमें ये प्लान जो है आज ही जो है यहाँ पे स्टार्ट करना पड़ेगा। फिर जो गोबलिंग होता है ये बोलता है ठीक है, हम लोग इस प्लान को आज ही जो है यहाँ पे स्टार्ट कर देते हैं। जिसके बाद निमी कहती है कि तुम इस प्लान के बारे में सभी गोबलिंग्स को यहाँ पे जो है बता दो। जिसके बाद हम देखते हैं निमी जो होती है खाना लेके इन दोनों के पास पहुँच जाती है। फिर निमी बोलती है कि तुम्हें जितना खाना है तुम उतना खा सकते हो, तुम्हें जो है टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, अभी जो हम लोग यहाँ से जो है बाहर भी निकल सकते हैं। तभी जो लड़की होती है ये बोलती है कि आखिरकार हम लोग यहाँ से बाहर कैसे निकलेंगे? तो यहाँ निमी बोलती है क्योंकि मेरे जो डैड है वो जो है आने वाले हैं और वो हमें बाहर जो है निकाल देंगे। तभी लड़की का जो भाई होता है ये बोलता है ये कितनी अच्छी बात है कि हम लोग यहाँ पे जो है बाहर जा सकते हैं, हम लोग जो है फाइनली घर पहुँच जाएँगे। तभी यहाँ पे जो लड़की होती है ये बोलती है कि अगर हमें जो है कोई लेने आने वाला है तो आखिरकार हम लोग जो है बाहर क्यों जाएँ, हम लोग जो है यहीं पे वेट क्यों नहीं करते उन लोगों का। फिर यहाँ पे जो निमी होती है वो गोबलिन की सारी बातों को यहाँ पे जो है इनको बता देती है और ये बोलती है कि इसी कारण वो लोग जो है यहाँ पे बैठे हुए हैं और हमें जो है उन्हें बचाना पड़ेगा। लेकिन जो मेरे फादर हैं वो जो है अभी गोबलिन के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है गुस्सा होंगे और वो इस कंडीशन में मेरी बात को नहीं सुनेंगे, इसलिए मैं एक ऐसी कंडीशन यहाँ पे जो बनाना चाहती हूँ जिसमें वो जो है मेरी बात को सुन ले, इसलिए मैं चाहती हूँ कि तुम दोनों यहाँ पे जो है मेरी हेल्प करो। तो यहाँ पे ये दोनों बोलते कि हम आपकी हेल्प कैसे कर सकते हैं। निमी बोलती है, यहीं पे हम देखते हैं निमी जो होती है बोलती है कि तुम जो बाहर भागोगी, यहाँ पे लड़की को ये बोल रही होती है। तो यहाँ पे लड़की बोलती है ठीक है उसके बाद। तो यहाँ पे निमी बोलती है कि उसके बाद जो कैनाइट्स हैं मेरे फादर के वो जो है तुम्हें देखेंगे यहाँ पे जो है भागते हुए, इसलिए वो तुम्हारी हेल्प करने के लिए तुम्हारे पीछे जाएँगे, जिससे मेरे फादर के पास यहाँ पे जो है बहुत ज्यादा कम कैनाइट्स हो जाएँगे और जितने कम बंदे रहेंगे उतनी मैं आराम से बात कर सकती हूँ उनसे। तभी इसका भाई बोलता है कि नहीं मैं ऐसा नहीं करने दूंगा, इसमें जो है खतरा हो सकता है। निमी बोलती है कि तुम टेंशन मत लो, मैं जो इसके ऊपर स्पेल डाल दूंगी जिससे इसे कोई खतरा नहीं होगा। लेकिन इसका भाई बोलता है कि नहीं मैं जो इसे किसी खतरे में नहीं डालना चाहता। यहीं पे इसकी बहन बोलती है कोई बात नहीं, मैं जो तुम्हारी हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। यहीं पे निमी जो होती है इस लड़की को गले लगा लेती है। यहाँ पे ये दोनों काफी खुश होते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि प्लान के मुताबिक यहाँ पे जो बंदे होते हैं वो जो होते हैं आ चुके होते हैं और ये सभी गोबलिन्स को मारने के लिए आगे जो होते हैं बढ़ रहे होते हैं। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पे दोनों बच्चे जो होते हैं भाग रहे होते हैं और यहाँ पे गोबलिंग्स उनका जो है पीछा कर रहे होते हैं। अब सोल्जर गोबलिंग्स को देख लेते हैं और ये उनका पीछा करने लग जाते हैं। यहीं पे जो निमी होती है वो जो होती है बहुत ज्यादा खुश होती है क्योंकि उसका प्लान सही से काम कर रहा है। अब गोबलिंग जो होते हैं गुफा की तरफ भाग रहे होते हैं। तभी हम देखते हैं कि एक बड़ा वाला गोबलिंग जो होता है बाहर आ जाता है और बोलता है कि तुम लोग यहाँ से जो है चले जाओ। यहीं पे जो निमी के फादर होते हैं वो बहुत ज्यादा गुस्सा हो चुके होते हैं और ये बोलते हैं कि जल्दी से तुम जो निमी को वापस कर दो। और यहाँ पे ये जो होते हैं फायर बॉल का इस्तेमाल करने वाले होते हैं। फिर हम देखते हैं कि ये फायर बॉल का इस्तेमाल कर देते हैं गोबलिंग के ऊपर। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पे गोबलिंग को कुछ भी नहीं होता, उसे जो है यहाँ पे एक शील्ड की हेल्प से बचा लिया जाता है। यहीं पे जो निमी के फादर होते हैं ये बोलते हैं कि निमी अब जो है तुम बाहर आ जाओ, मुझे पता है कि तुम ही इकलौती ऐसी लड़की हो जो इस मैजिक का इस्तेमाल कर सकती हो। अब इस बात को सुन के यहाँ पे जो निमी होती है वो काफी घबरा जाती है और ये बोलते हैं शायद से मुझे जाके मुझे माफी मांग लेनी चाहिए। फिर निमी जो होती है बाहर आ जाती है और ये बोलती है कि फादर मुझे माफ कर देना। यहाँ पे इसके फादर बोलते हैं कि तुम्हें माफी मांगने की कोई जरूरत नहीं है। और यहीं पे हम देखते हैं कि जो बाकी कैनाइट्स होते हैं वो यहाँ पे जो गोबलिंग होता है उसे जो है मार रहे होते हैं। यहीं पे ये लोग भी फायर बॉल का इस्तेमाल कर देते हैं, लेकिन इस बार भी जो यहाँ पे निमी होती है वो उसको बचा लेती है। और यहीं पे हम देखते हैं निमी जो होती है गोबलिंग के आगे आगे खड़ी हो जाती है और ये बोलती है कि गोबलिंग को मत मारो। तभी इसके फादर बोलते हैं कि आखिरकार तुम गोबलिंग को क्यों प्रोटेक्ट कर रही हो। तो निमी बोलती है कि इसमें इनकी जो है कोई गलती नहीं है, इंसान जो है यहाँ पे इनको जो है परेशान कर रहे थे जिसके कारण ये जो है यहाँ पे आए थे क्योंकि इनके पास कोई चॉइस नहीं थी। निमी बोलती कि प्लीज फादर आप जो है मेरी बात को सुनिए। यहाँ पे जो निमी के फादर होते हैं ये बोलते हैं ठीक है अभी के लिए जो गोबलिंग है उसे जो है यहाँ पे छोड़ दिया जाए। और निमी के फादर बोलते हैं कि चलो अब हम लोग घर चलते हैं। तभी इन लोगों को एक जो है आवाज़ सी आती है। यहीं पे हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ा जो मॉन्स्टर होता है वो जो होता है यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होता है। और यहीं पे हम देखते हैं कि जो मॉन्स्टर होता है वो भी जो होता है बाहर आ जाता है और हम देखते हैं कि ये एक स्पाइडर वाला मॉन्स्टर होता है। और यहीं पे जो एपिसोड होता है वो भी जो होता है खत्म हो जाता है। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज नीचे जो है comment कर दीजिएगा। मैं मिलूंगा आपको जो अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।